दोस्तों, बीते दिन यानी कि 12 जनवरी को टी सीरीज ने एक धमाकेदार फिल्म का धमाकेदार ट्रेलर रिलीज किया है। फिल्म का नाम है शहजादा।
जब बात फैमिली पे आए तो डिस्कशन नहीं करते, एक्शन करते हैं।
इस डायलॉग के साथ ट्रेलर में most stunning actor Kartik Aaryan की धमाकेदार एंट्री होती है। दोस्तों, कार्तिक आर्यन इन दिनों बॉलीवुड के उभरते हुए सितारे बन रहे हैं। उन्होंने पिछले साल भूल भुलैया जैसी शानदार फिल्म की है जो ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। इस साल कार्तिक आर्यन शहजादा फिल्म लेकर आ रहे हैं। कुछ दिनों पहले इस फिल्म का टीजर रिलीज हुआ था जिसमें कार्तिक का दमदार लुक देखने को मिला था। तब से फैंस इस फिल्म के ट्रेलर का इंतजार कर रहे थे। अब मेकर्स ने शहजादा का ट्रेलर रिलीज कर दिया है। कार्तिक आर्यन की फिल्म का ट्रेलर जबरदस्त है। इसमें कार्तिक एक्शन के साथ साथ कॉमेडी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। शहजादा का ट्रेलर एंटरटेनमेंट का कंप्लीट डोज है। इस फिल्म में भरपूर एक्शन, ड्रामा और रोमांस सभी कुछ देखने को मिलने वाला है। ट्रेलर की शुरुआत कार्तिक आर्यन के एक एक्शन सीन से होती है। इसके बाद ट्रेलर में कार्तिक आर्यन और Kriti Sanon रोमांस करते हुए दिखाई देते हैं। इसके अलावा परेश रावल इस फिल्म में कार्तिक के पिता का रोल निभा रहे हैं। ट्रेलर में एक बड़ा सा बंगला दिखाया जाता है। तब कार्तिक अपने पिता से पूछते हैं कि बाबा, मैं बचपन से देख रहा हूँ कि आप मुझे कभी अंदर नहीं जाने देते। उसके बाद परेश रावल अपना डायलॉग पूरा करते हुए बोलते हैं कि
ये स्वर्ग है, यहाँ तक पहुंचने के लिए तुझे बहुत पुण्य करने पड़ेंगे या मरना पड़ेगा।
गरीबी में पलने वाले कार्तिक आर्यन को अचानक पता चलता है कि उनके पिता परेश रावल नहीं है और कार्तिक ही उस जिंदल परिवार और बड़ी सी हवेली का शहजादा है। लेकिन इसके अलावा फिल्म में एक और कहानी है जो ट्रेलर में तो नहीं दिखी, लेकिन ये दावे के साथ कहा जा सकता है कि ये कहानी फिल्म में जरूर हाईलाइट की जाएगी। फिल्म की बेसिक स्टोरी लाइन दो दोस्तों के बारे में होती है, वाल्मीकि और रणदीप जिंदल। वाल्मीकि का किरदार परेश रावल ने निभाया है। दोनों लंबे समय से दोस्त हैं, मगर जिंदल शहर का सबसे रईस आदमी बन जाता है। वाल्मीकि उसके लिए काम करता है। वाल्मीकि को लगता है कि जिस मुफलिसी में उसने जिंदगी गुजारी है उसके बेटे के साथ वैसा नहीं होना चाहिए। संयोग ऐसा बन जाता है कि वाल्मीकि और जिंदल दोनों की पत्नियां एक ही अस्पताल में एक ही दिन दो लड़कों को जन्म देती हैं। वाल्मीकि बच्चों की अदला बदली कर देता है, यानी जिंदल के बेटे को अपने घर ले आता है और अपने बेटे को जिंदल के घर भेज देता है ताकि उसके बेटे को अच्छी लाइफ मिल सके। इस घटना की गवाह सिर्फ एक नर्स होती है जो कोमा में है। 20 से 25 साल बाद वाल्मीकि के घर रहने वाले लड़के को पता चलता है कि वो जिंदल का बेटा है। अब वो जिंदल को इस बात का यकीन कैसे दिलाता है, यही आपको इस फिल्म की कहानी में देखने को मिलने वाला है। यही कहानी अल्लू अर्जुन की फिल्म अला वैकुंठपुरमुलो की भी है और शहजादा इसी फिल्म का हिंदी रीमेक है। जिन्होंने साउथ इंडियन की ये फिल्म देखी है उन्हें पहले से ही फिल्म की कहानी का पता होगा। बता दें कि इस फिल्म में कार्तिक आर्यन के अलावा परेश रावल, Kriti Sanon और राजपाल यादव भी दिखाई देने वाले हैं।
फ़िल्म में कार्तिक के किरदार का नाम बंटू रखा गया है। शहजादा फ़िल्म का डायरेक्शन डेविड धवन के बेटे रोहित धवन ने किया है। इस फ़िल्म को थिएटर्स में 10 फरवरी को रिलीज़ किया जाएगा। इस ट्रेलर को देखने के बाद फैंस ज़्यादातर एक ही कमेंट कर रहे हैं और वो कमेंट है no one can replace Allu Arjun. Fans की माने तो वो इस फ़िल्म में अल्लू अर्जुन को ही देखना ज़्यादा पसंद करने वाले हैं, लेकिन इसके बावजूद कई फैंस ऐसे भी हैं जो कार्तिक आर्यन की इस फ़िल्म का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। कार्तिक के साथ इस फ़िल्म में Kriti Sanon, परेश रावल, मनीषा कोइराला, रोनित रॉय, राजपाल यादव, सचिन खेड़कर और अंकुर राठी जैसे एक्टर्स भी नज़र आने वाले हैं। दोस्तों, आप इस फ़िल्म के लिए कितने एक्साइटेड हैं, ये आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ, जिससे हमारे सभी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुँचते रहें।